शामली शुगर मिलके सुपरवाइजर की हत्या और लोट पाट की घटना को अंजाम देने के बाद हत्या रोपी की सर्धना छेत्र में सड़क हाथसे में मौत हो गई हत्या रोपी के पास से सुपरवाइजर के घर से लोटा गया सामान भी बरामत हुआ है दरसल हम आपको बता दें मामला शामली शुगर मिलका है कांदला थाना चेत्र के गाउं रसूलपूर गूजरान के मूल निवासी पचपन वर्षिय ओमपाल सिंग शामली शुगर मिल में सुपरवाइजर थे ओमपाल अपनी पतनी के साथ मिल परिसर के कौटर में ही रहते थे जबकि उनके दो बेटे कपिल और अनुज शहर से बाहर रहते हैं रविवार को कपिल भी अपनी पतनी के साथ शामली आया हुआ था जिसके बाद ओमपाल की पतनी बेटा और पुत्रवधू रिष्टेदारी में गाउं का हात्वी करोधा चले गए शाम के समय जब परिवार के लोग वापस लोटे तो ओमपाल का शव बैड पर पड़ा हुआ था और उनके मुह से खून आया हुआ था थानवीन करने पर घर से लैपटॉप नगती और जैवरात भी चोरी हो चुके थे शव देखकर परिजनों में कहराम मच गया इसके बाद शामली सदर कौत वाली पुलिस भी मौके पर पहुची और गटना स्तलगा जायजा लेने के बाद शव को पोस्ट माटम के लिए जोनी इनके तास में आना जाना था नहीं और उसके बाद में वोंके आपी ले दे रहा और पिस्युदू ने पर शीजा नवे भी प्रॉट्वार जोनी नाम का विस्क्तिक सर्दना अम है तरदना खाना चेत्र मेरट देट जेंसर चेत्र जाता है वहां इसकी एक्षिदेंट के दौरान गत्वी हो गई जो इनके आंपे सामान लेगाना बताया है वह उसके पास से बरामद हुआ है खर्दर अवयों पणिकरत करके विदेकारवई किया रही है